नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं Dainik Shiv Times से। मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। दर्शकों, जिस तरह से आप जानते हैं, हम हमेशा ऐसे मुद्दों को सामने लेकर आए कि जिसकी कहीं ना कहीं महत्व होती है, इंपॉर्टेंस होती है और कहीं ना कहीं जनता के हित के साथ जुड़ा होता है। कुछ देर पहले ही हाल ही में जो कि जिस तरह से आपने जाना कि लेपर्ड के डर से बाहू फोर्ट के लोग भी सहमे हुए थे और कहीं ना कहीं और लेपर्ड का एक व्यक्ति जो शिकार भी हुआ उसके हमले से, जो गांधीनगर की बात है। तो जिस तरह से बताना चाहेंगे, आशियाना चाहे किसी का वो हो, पशु पक्षी का हो या जानवरों का या इंसानों का हो, किसी की आशियाने के साथ अगर छेड़खानी की जाएगी तो नेचुरली स्वाभाविक है वो उत्पात तो मचाएगा ही। इसी विषय में आज हम आए हैं यहाँ पर वाइल्ड लाइफ में और हमारे साथ समय जुड़ चुके हैं सुरेश कुमार गुप्ता जी, जो कि Chief Wildlife Wardern हैं। आइए जानते हैं आखिर कौन कसूरवार है इन सब चीज़ों के पीछे कि जो जानवरों ने अब, जो कि जंगली जानवरों ने अब हमारी सिटी का रुख करना शुरू कर दिया है। जी सर, सबसे पहले आपका Dainik Shiv Times में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
क्या कहेंगे सुरेश सर, कहाँ पर कहीं ना कहीं कोताही हो गई है जो जिस तरह से लगातार आप देख रहे हैं कि बाहू फोर्ट के लोग भी सहमे हुए थे और एक व्यक्ति जो गांधीनगर ग्रीन पार्क में भी शिकार हुआ लेपर्ड का, क्या कहेंगे आप?
इसमें देखिए ऐसा है कि जैसे जम्मू हमारा जो है इसके नॉर्थ और ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट की तरफ फॉरेस्ट एरिया है जो कि वाइल्ड लाइफ एरियाज नोटिफाइड हैं और जहाँ भी वाइल्ड लाइफ एरियाज होते हैं वहाँ वाइल्ड लाइफ होती है, वाइल्ड एनिमल्स होते हैं।
जी। बिल्कुल।
और यही नहीं, बाकी फॉरेस्ट एरियाज में भी वाइल्ड लाइफ होती है, जानवर हमारे होते हैं।
बिल्कुल।
तो आप जैसे जानते ही हैं कि आजकल जिस तरह से ग्लोबल वार्मिंग का मतलब मसला चल रहा है, क्लाइमेट चेंज का चल रहा है और साथ में ही मतलब जो हमारे जंगल हैं उनमें भी बहुत प्रेशर है, डेवलपमेंट का प्रेशर है, हमारे एनिमल पॉपुलेशन जो डोमेस्टिक होती है वो भी इंक्रीज हो रही है, उसका भी प्रेशर है ग्रेजिंग का। तो नेचुरली जो वाइल्ड लाइफ की जो हैबिटेट होती है उसमें जो है नुकसान हुआ है, उसकी डिग्रेडेशन हुई है। तो ये उन्हीं चीज़ों का इफेक्ट है कि जो हमारे वाइल्ड एनिमल जो हैं ये बीच बीच में कभी जो है बाहर भी निकलते हैं, जब उनको बाहर अंदर
जिस तरह से जंगलों की अगर कटाई की जाएगी तो नेचुरली उन लोगों के अंदर डर होगा तो वो सिटी का रुख करेंगे, क्योंकि अपनी जान बचाने के लिए कि जानवर डर भी जाते हैं, जंगली जानवर जब जंगलों की कटाई होगी या जंगलों के साथ कोई छेड़खानी करेगा तो नेचुरली स्वाभाविक भी है सर।
बिल्कुल बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं कि जब इनका जो हैबिटेट है, इनका जो घर है, उसमें जब किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम होती है, वहाँ डिस्टर्बेंस होती है, जब इनको पूरा खाना नहीं वहाँ मिलता है, तो नेचुरली ये कोशिश करेंगे बाहर आने के लिए, बाहर बाहर जो है कहीं ढूंढेंगे कुछ खाने को मिल जाए और उसी सिलसिले में क्या होता है फिर हमारे इंसान के साथ इनका तकरार हो जाता है।
बिल्कुल। सुरेश सर, जिस तरह से देखा कि ये हादसा हुआ गांधीनगर वाला, तो आपके जो वाइल्ड लाइफ के कर्मचारी थे उन्होंने बड़ा एक अहम रोल वहाँ पर निभाया। और साथ ही साथ कहेंगे कहीं ना कहीं आप लोगों के ऊपर भी एक बहुत बड़ा दायित्व होता है, क्योंकि जब भी इस तरह का कोई हादसा सामने आता तो एक जिम्मेदारी भी बन जाती, कहीं ना कहीं आप लोगों की ज़िंदगी भी ख़तरे में आ जाती है। और जिस तरह से आपने देखा, उस व्यक्ति ने किस तरह से, अगर वो व्यक्ति थोड़ा सा भी चूक जाता तो उस व्यक्ति की जान भी जा सकती। जो एम्प्लॉय थे आपके, जिन्होंने मीडिया के माध्यम से भी बाइट दी है, और एक ही जो जिनकी बात करें उनकी टांग को भी काफ़ी मतलब नुकसान हुआ है, तो उनकी जान भी जा सकती थी। इस तरह क्या करना चाहिए, किस तरह के प्रिकॉशंस लेने चाहिए ताकि जो जानवर हैं उनको भी ना लगे कि उनके ऊपर कोई आघात हो रहा है या हम लोगों की भी सुरक्षा रहे। सर।
ये देखिए, एक्चुअली क्या था कि ये एक आइसोलेटेड इंसिडेंट था, सिटी में आने का पहली बार इतना हुआ कि बिल्कुल सेंटर में आ गया। और इसमें क्या होता है कि हमारे पास जो होती है ट्रैंक्विलाइजिंग गन होती है, तो उसमें एक रेंज से प्रॉपर डिस्टेंस के साथ उसमें शॉट लगाते हैं, तो वो शॉट उसको जब लगता है तो फिर उसमें इंजेक्शन से दवाई उसके अंदर चली जाती है। और वो जब उस मसल में जाती है, एब्जॉर्ब होती है, अभी जानवर बेहोश हो जाता है, फिर हम उसको उठा के ले आते हैं। लेकिन अब यहाँ क्या हो गया कि वहाँ पब्लिक इकट्ठी हो गई, भीड़ इकट्ठी हो गई, ट्रैफिक रुक गई और लोग बिल्कुल वो जो बनी थी फेंसिंग बनी थी, वहाँ जो ग्रिल लगी थी, लोग उस पर चढ़ गए और किसी ने छोटी छोटी कंकरियाँ मारना शुरू कर दी, किसी ने चलाना शुरू कर दिया। तो हमें ये खतरा हो गया कि कहीं ये जानवर कहीं मॉब है ना कहीं झपट पड़े तो और ज़्यादा नुकसान करेगा। उसी चक्कर काफ़ी नुकसान हो सकता था।
अगर ऐसा होता तो काफ़ी जानवरों का
जानवर तो जानवर है और इसके आपको पता है पंजे वगैरह उसके काफ़ी तेज़ होते हैं, तो उससे नुकसान हो सकता था। तो उसी को बचाने के लिए हमारे जो स्टाफ ने बड़े पास से उसको शॉट किया ताकि वो डार्ट जो है मिस होने का कोई चांस ना रहे।
बड़ा ही खतरनाक था जो पूरा वीडियो लाइव जो बताया मीडिया के माध्यम, सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हुआ, यानी कि जान को जोखिम में डाल के आपके जो कर्मचारी उन्होंने ये किया। नहीं तो अदरवाइज सर जिस तरह से वहाँ का माहौल क्रिएट हुआ था, अगर ज़रा भी चूक जाते या इंजेक्शन जिस तरह से आपने कहा कि नहीं गन से हुआ था तो वो व्यक्ति तो गया था।
बिल्कुल बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं कि बिल्कुल पास से हमारे लोगों ने उनको शॉट किया और बाद में हमारा एक जो होता है जिसको हम पोल ट्रैप कहते हैं, वो भी इस्तेमाल किया और हमारा नेट भी इस्तेमाल किया। तो सारा जो हमारा इक्विपमेंट था वो हमने बिल्कुल रेडी रखा था। हमारे पास एक आयरन का सूट होता है, वो भी रेडी रखा था, बट उसमें यही खतरा होता है कि वो हम डिस्टेंस के साथ थोड़ा सा उसको मैनेज करते हैं, क्योंकि बिल्कुल लोग पास थे, उनको बचाने के लिए यही था कि जल्दी से जल्दी कुछ किया जाए, इसको निकाला जाए, कहीं ये इरिटेट होकर के कहीं बाहर निकल गया, कहीं और अटैक कर गया तो फिर और ज़्यादा परेशानी बन जाएगी।
बिल्कुल सर, ये आपने जो बात कही बिल्कुल, और भी काफ़ी लोगों ने हमें सुझाव भी दिए कि जिस तरह का वहाँ माहौल था, लोगों को अगर कभी ऐसा भगवान न करे कभी फिर से कभी ऐसा माहौल या इस तरह की कभी अनफॉर्चुनेट सामने हमारी सिचुएशन आ जाती है, लोगों को सहनशीलता रखनी है और ऐसी जगहों से दूर रहना। सर एक सवाल पूछना चाहेंगे, कितना बड़ा अगर ऑल ऑफ सडन ऐसा कोई आपके आगे सिचुएशन आ जाती है, कितना मुश्किल हो जाता है उस सिचुएशन को हैंडल करना?
बिल्कुल इसमें मुश्किल हो जाता है और इसीलिए हमारे स्टाफ ने जो बिल्कुल पास से जा करके उसको डार्ट किया है, इतना रिस्क लेकर दो लोग हमारे इंजर हो गए।
पहले तैयारी करके रखते हैं कि कभी भी ऐसा हो तो पहले तैयारी प्री जो तैयारी की होती है आपने प्री प्लान करके?
ऐसा है कि जैसे हमारे पूरे जे एंड के में फोर्टी टू कंट्रोल रूम्स हैं और अक्सर ये हादसे होते रहते हैं। मतलब बाग फील्ड में तो, गांव में तो दूर दराज होते ही रहते हैं। श्रीनगर सिटी में पिछले दो महीनों में हमने तीन लेपर्ड्स को पकड़ा है और आपको याद होगा डेढ़ पौने दो साल पहले भी यहाँ बिल्कुल सिटी के पास बरनाई के पास आ गया था, तब भी हमारे लोगों ने उसको ऐसे ही मतलब ट्रैंकुलाइज करके ले आए थे। तो ये थोड़ा सा है, बट इसमें यही है कि ऐसा होना नहीं चाहिए, कभी ऐसा दोबारा हो सकता है अगर ईश्वर ना करे। लेकिन मैं ये कहूँगा कि लोगों को चाहिए कि वहाँ पास ना जाएं और सेफ डिस्टेंस बना के रखें, क्राउड इकट्ठा ना करें, ताकि हमारे लोग अपना आराम से काम करके जानवर को जो है सेफली रेस्क्यू कर
सकें। उस समय बाकियों की जिंदगी भी खतरे में आ जाती है जिस तरह से, और जो इस समय वहाँ पर जो अपनी ड्यूटी निभा रहे होते हैं उनके लिए ज्यादा खतरा आ जाता है।
बिल्कुल, उससे हमारे स्टाफ की भी ड्यूटी खतरे में हो जाती है और जो बाकी लोग भी, क्या होता है कि जैसे एनिमल अगर निकल गया तो जो लोग शोर कर रहे हैं, हो सकता है वहाँ ना हो, कहीं दूसरी जगह कोई आदमी जा रहा हो तो उसको जाके अटैक कर सके, बिल्कुल, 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 बिल्कुल।
क्योंकि गुस्से में आ जाता है। चलिए सर, एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हम आपसे जानेंगे। जिस तरह से आप देखते हैं मांडा के जो जंगल हैं, जैसे हाई कोर्ट की बात करें या दूसरी साइड हम बात करें हरि सिंह जो पैलेस के सामने की बात करें, वहाँ से लोग जाते हैं शाम को, काफ़ी तादाद में जाते थे, अब तो शायद कोरोना की वजह से कम हो गए हैं। लोग जाके वहाँ पर सैर करते थे और काफ़ी दफ़ा हम भी जाते रहे हैं। तो काफ़ी दफ़ा लोगों ने ये भी शिकायत की कि लोगों ने चीता देखा है वहाँ, जो सिक्योरिटी गार्ड्स होते हैं या वहाँ पे हमारी जो फोर्सेस तैनात है, कहा गया कि यहाँ मत जाइए, यहाँ पर चीता देखा गया, यहाँ पर जंगली जानवर देखे गए जो घातक जो हमला भी कर सकते हैं। तो लोग फिर भी उसके बावजूद भी जाते हैं। हम आपसे जानना चाहेंगे कि क्या वाकई ऐसी कोई चीज़ है, अगर वाकई ही ऐसा कोई खतरा है, जंगल में लोग जाते हैं सैर करने, महिलाएं भी जाते हैं, बुजुर्ग भी जाते हैं, युवा भी जाते हैं, क्या कहेंगे इसके बारे में सर?
देखिए, मैंने आपको पहले बताया, जैसे हमारे ये नॉर्दर्न साइड जो है रामनगर रख है, जिसको रामनगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहते हैं, और ये गवर्नमेंट ने वाइल्ड लाइफ एरिया नोटिफाई किया है।
बिल्कुल।
पार जो तवी के पार बहु कंजर्वेशन रिजर्व है, उसको भी नोटिफाई किया हुआ है। इसमें वाइल्ड एनिमल्स हैं और लेपर्ड तो है ही है, क्योंकि लेपर्ड की हैबिटेट है ये। और आप जानते भी हैं कि जम्मू शहर का राज, जम्मू शहर का नाम ही राजा जम्बू लोचन के नाम पे रखा था, क्योंकि उन्होंने यहाँ शेर और बकरी को इकट्ठे पानी देखा हुआ था और शेर यही लेपर्ड ही था। तो शेर जो है यहाँ का है, जो लेपर्ड जो है वो यहाँ का बाशिंदा था, है और रहेगा। लेकिन जो जैसे आपने कहा कि कुछ लोग जैसे वॉक वगैरह के लिए जाते हैं, मैं उनसे यही कहता हूँ, अपील करता हूँ आपके माध्यम से कि जब भी वो जाएँ ग्रुप में जाएँ, अकेले नहीं जाएँ। तो लेपर्ड जो है या कोई भी जानवर जो होगा वो ग्रुप में कभी अटैक नहीं करेगा।
अकेले में
अकेले अकेले में करेगा। अकेले में भी तब करेगा, आप बिल्कुल पास चले जाएंगे, सेफ अनसेफ डिस्टेंस पे जाएंगे तो उसको लगेगा कि शायद उसकी जान को खतरा है, तो उसके लिए वो अटैक करेगा, अदरवाइज अटैक नहीं करेगा। आप कभी भी ग्रुप में जाएं और उससे ये होगा कि वो अपना जो रास्ता होगा वो बदल देगा।
बदल देगा।
बिल्कुल।
क्या कहना चाहेंगे सर जम्मू कश्मीर की हमारी जनता को, एज एक रिस्पॉन्सिबल व्यक्ति हैं आप, और जिस तरह से आप देख रहे हैं कि जो माहौल था, कहीं ना कहीं लोगों में डर अभी भी बैठा हुआ है कि फिर से ऐसा तो नहीं होगा, क्या कहेंगे हमारी जम्मू कश्मीर की जनता को?
मैं देखिए, आपके माध्यम से सभी को यही कहना चाहता हूँ कि कभी भी कोई वाइल्ड एनिमल दिखे, आजकल गर्मियों में स्नेक्स बहुत निकलते हैं और लेपर्ड जैसे है, कई बार वहाँ बाहर भी साइट किया गया है यहाँ, जैसे आपने बताया, तो कभी भी वाइल्ड एनिमल दिखे आपको, तो आपको चाहिए कि जो भी आपका नियरेस्ट फॉरेस्ट का, वाइल्ड लाइफ का या पुलिस का कंटेक्ट है, वहाँ बताएं। कम से कम 100 जो पुलिस कंट्रोल रूम है, वहाँ मैसेज दें, वहाँ से हमें मैसेज आ जाता है। आजकल सबके पास स्मार्टफोन है। अगर आप वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट का जो वेबसाइट देखेंगे, उसमें मेरे सारे कंट्रोल रूम्स का, हमारे सारे डीएफओज का, ऑफिसेज का, सबके नंबर हैं। आप कहीं भी वहाँ कॉल करेंगे, हमारे लोग इमीडिएटली आएंगे और उस एनिमल को रेस्क्यू करेंगे। और आप सेफ डिस्टेंस बना के रखें, क्राउड इकट्ठा ना करें और हमें टाइमली इतला कर दें, हम उसका रेस्क्यू कर लेंगे।
धन्यवाद सुरेश सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। दर्शकों, ये थे हमारे साथ Chief Wildlife Wardern जो कि सुरेश कुमार गुप्ता जी। जिस तरह से देखा था हाल ही में जो लोगों के अंदर एक पैनिक, एक डर का माहौल क्रिएट हो गया कि बाहो फोर्ट में बार बार लेपर्ड को देखना, और साथ ही साथ जो एक बात करेंगे गांधीनगर की, तो एक व्यक्ति उसकी चपेट में भी आ चुका था। पर जिस तरह से सर ने कहा, अगर कभी भी हमारी जनता को ऐसा कुछ लगे या इस तरह की परिस्थितियां सामने आकर खड़ी होती हैं, जनता को संयम बरतना चाहिए, यानी कि अपनी सुरक्षा सबसे पहले है कि इनका जो काम है लोगों के वहाँ जमघट्टा इकट्ठा होने से कहीं ना कहीं काम में बाधा पड़ती है। और सबसे बड़ी बात, जब जानवरों के, पशु पक्षियों के जब घरों की तरफ आहट होती है या घरों को तोड़ने की कोशिश की जाएगी या उनको लगेगा हमारे घरों के साथ छेड़खानी की जा रही है या जंगलों की छेड़खानी की जा रही है, तो डेफिनेटली उनका रुख शहरों की तरफ होगा और कहीं ना कहीं बहुत घातक भी साबित होगा। और साथ ही साथ एक बड़ी ही महत्वपूर्ण सर ने भी जानकारी दी कि जिस तरह से उन्होंने बताया कि हमारे जो एरियाज़ हैं ये नोटिफाई किए गए हैं कि यहाँ पर वाइल्ड लाइफ है, क्योंकि उनकी ज़िंदगी ये जैसा हैबिटेट ही उनका है। तो जिस तरह से उन्होंने कहा कि मांडा में जो लोग सैर के लिए जाते हैं, इवनिंग वॉक के लिए या मॉर्निंग वॉक के लिए जाते हैं, इनका यही सुझाव है कि अकेले मत जाइए, हमेशा ग्रुप में जाइए, क्योंकि जो भी जंगली जानवर होता है वो ग्रुप में कभी भी हमला नहीं करता, अकेले इंसान को देखकर वो हमला करता। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी जो अभी भी वॉक करने मांडा जो रामनगर सेंचुरीज में जाते हैं या जो हरि सिंह, जो महाराजा हरि सिंह के पैलेस के सामने से हम पीछे होटल वाली साइड से जाते हैं, तो उन लोगों के लिए भी चेतावनी है कि अकेले मत जाइए, क्योंकि जान है तो जहान है। ये थी अभी तक का अपडेट। जुड़ी रहिए ऐसे हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।